मैंने कह दिया आपको मैंने कह दिया आपको सक्स सक्स सजा दो उस पर बयान क्या पूछ रहे हो लोगों से आपका क्या कहना है जी आपका क्या कहना है जी आपका क्या कहना है जी कहने से दंगे वालों को सजा मिलेगी क्या इससे सजा मिलेगी ऐसे ऐसे क्रिमिल जस्टिस हमारा उठाएने राजनीती करना बंध करों कि सुरक्षा के साथ देश के साथ राजनीती करना बंध करो पिछले कुछ हिलाकों में जो हिंसा की घटनाएं घटी हैं उसको लेके हम सब लोग चिंतित हैं और दिली सरकार के तरफ से जो जो कदम हम उठा सकते थे हमने पिछले कुछ दिनों में उठाए हैं मैंने पिछले कुछ दिनों में कई बार ये कहा भी है कि इसमें सब का नुकसान हुआ है हिंदूओं का भी नुकसान हुआ मुसलमानों का भी नुकसान हुआ हमारे पुलिस के भी बहुत सारे करमचारी जो है पुलिस वाले जो है वो जखमी हुए एक पुलिस हैड कॉंस्टेबल रतनलाल जी की मौत हो तो इस किसम की घटनाओं का हिस हिंसा का से किसी को फायदा नहीं हुआ कल से हिंसा की वारदाते कम हुई हैं और मैं कल शाम को दौरा करके आया था कई सारे आलाकों का जहां सबसे ज़्यादा हिंसा की घटनाएं घटी थी करफ्यू लगा हुआ है तो आज हमने कई सारी मीटिंग्स की हैं और जो दंगे से प्रभावित लोग हैं जो दंगे से प्रिडित लोग हैं उन लोगों के राहत के लिए और उनके रियाबिलिटेशन के लिए कई सारे कदम उठाने का निरने लिया गया है एक तो जो इंजर्ड लोग हैं जो जो सरकारी हॉस्पिटल में आ रहे हैं उनको तो हम पूरी उनका इलाज करी रहे हैं लेकिन अगर कोई प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज कराता है तो फरिष्टे स्कीम जो दिली सरकार की एक्सिडेंट विक्टिम्स के लिए थी कि अगर कोई भी रोड एक्सिडेंट विक्टिम्स है और उसको आप वो अगर किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके लाज कराता है तो उसका सारा खर्चा दिली सरकार देती है उस फ अब जो भी लोग अपना इलाज राइट अफेक्टेड लोग जो है जो अपना इलाज उसमें हमने क्राइम इफेक्टेड लोग भी और राइट अफेक्टेड लोग भी दोनों के लिए जारी कर दिया है कि जो लोग भी अपना प्राइवेट अस्पताल में इलाज कराएंगे तो hospital को reimbursement दिल्ली सरकार कर देगी, उनके इलाज का कोई खर्चा नहीं लगेगा, तो जो लोग इलाज करा के चले गए, वो तो चले गए, लेकिन अभी जो लोग private में अभी जिनका इलाज चल रहा है, उनको इसका फाइदा मिलेगा, या अगर कोई भगवान ना करे और कोई गटना हो, तो उनको भी इसका फाइदा मिलेगा, दूसरा कर्फ्यू वाले एरियाज के अंदर, कुछ लोगों को मुझे पता चला था कि दिक्कत आ रही है, क्योंकि कर्फ्यू की वज़े से वो लोग निकल नहीं पा रहे, वहां पे हम दिल्ली सरकार खाना पहुंचाने का इंतिजान शुरू कर दिया आज से, और इसमें हम NGO's की मदद ले रहे हैं, RW's की मदद ले रहे हैं, local MLA's, counselors, public representatives, उनके जरीए हम खाना पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, round the clock, help line numbers, जारी किये जा रहे हैं, relief और rehabilitation के लिए, वो numbers की details हम आप लोगों को अभी दे देंगे, और SDM को Noodle Officer ने उप्ति किया गया, इन सभी help desks के लिए, ये जो affected areas हैं, इसमें 6 SDM हैं अभी, और 12 SDM को और ने उप्ति किया जा रहा है, तो total इस area में 18 SDM हो जाएंगे, ताकि और गहन तरीके से, यहाँ पे relief और rehabilitation measures implement किये जा सकें, चार night magistrates की ने उप्ति की जा रही है, जो रात को भी अगर ज़रूरत पड़ेगी, किसी तरह के relief की तो वो provide करेंगे, जिन लोगों की मौत हो गई है, उनको हर एक को, उनके परिवार को 10-10 लाख रूपए का मुआवजा दिया जाएगा, जिसमें 1 लाख रूपय एक्सग्रेश है और 9 लाख रूपय documents verify करने के बाद होगा, minor के case में death of a minor में 5 लाख रूपए का मुआवजा, permanent incapacitation 5 लाख रूपए का मुआवजा, serious injury पे 2 लाख रूपए का मुआवजा, minor injury पे 20 लाख रूपए का मुआवजा, अगर कोई और्फन हो जाता है तो 3 लाख रूपए का मुआवजा, animal loss 5 लाख रूपए प्रती animal, रिक्षा के लिए 25 लाख रूपए का मुआवजा, किसी का घर पूरी तरह से जल गया, तो 5 लाख रूपए का मुआवजा, और अगर कोई किराएदार था, तो 1 लाख रूपए का किराएदार को उसके belonging उसके लिए और 4 लाख रूपए मकान मालिक को, घर जलने के लिए, और अगर घर को पूरी तरह से नहीं जला है, लेकिन substantial damage है, तो 5 लाख रूपए का मुआवजा, और commercial unit, दुकान वगेरा, अगर किसी की जल जाती है, तो 5 लाख रूपए तक का मुआवजा, जो uninsured है, जिन लोगों के घर पूरी तरह से जल गए, या substantial जल गए, और उनको immediate राहत की जरूरत है, क्योंकि ये सब कागजी कारवाई में थोड़ा सा समय लग सकता है, जिन लोगों को immediate जरूरत है, उनमें 25,000 रूपए का एक्स ग्रेशा तुरंत दे दिया जाएगा, ताकि उनकी जिन्दगी सुचार रूप से चल सके, जैसे मैंने कहा कि help line भी है, offices के दफ्तर भी है, लेकिन एक app भी develop किया जा रहा है, एक आप दिन में वो जारी कर दिया जाएगा, जिसके जरीए लोग यहाँ पे इसमें अपने claim दाखिल कर सकते हैं, और उसके बाद उनको बुला के उनके उनसे सारे documents भरवा लिये जाएंगे, कई लोग उनके जिनके घर पूरी तरह से जल गए, उनके ID काड, आधार काड, Community Certificate, Income Certificate, Property Deeds वगरा जल गए होंगे, तो उसके लिए Special Camps Revenue Department लगाएगा जगे जगे पे, ताकि उनको ये कागज दुबारा बनवाने में दिक्कत ना हो, इस डेली Municipal Corporation को कहा जा रहा है कि उस एरिया में जब कल गया था, चारो तरफ पत्थर पड़े हुए थे, चारो तरफ जले हुए, तो उस एरिया की सफाई के लिए तुरंट कारवाई करे, महले के लेवल पे हर जगे पीस कमिटी बनाई जा रही है, इसमें बहुत सारे लोगों के दुकाने जल गई, जो हो सकता है उनके पास इंशुरेंस हो, बहुत सारे लोगों के वहिकल्स जल गई, जिनके पास हो सकता है इंशुरेंस हो, तो finance department को कहा गया है कि insurance companies के साथ tie up करके अगर insurance companies भी वहाँ पे camp लगाके और इसको जल्द से जल्द लोगों के claims को settle कर सके Delhi finance corporation को कहा जा रहा है कि जिन लोगों की दुकाने और रोजगार खतम हो गए उनको easy terms के उपर subsidized loans दिये जा सके कई बच्चों की किताबें जल गई तो उस इलाके के स्कूलों में कहा जा रहा है कि उन बच्चों को चाहे private school के हों चाहे सरकारी school के हों बच्चों को किताबे और uniforms free में provide की जाएंगे और जो बच्चे अभी cbse और icse board के exam देने वाले थे और इस वज़े से नहीं दे पाई उनकी list बनाके इन दोनों boards को भेज दी जाएगी और बोर्ड ने कहा है उन लोगों ने कि इनकी दुबारा परिक्षा का वो इंतिजाम करेंगे तो यह सारे efforts हैं मैं खास तोर से सरकारी hospitals जो हमारे हैं उनको उन्होंने बहुत शांदार कांग किया सभी doctors ने बहुत शांदार कांग किया मैं खुद भी गया था कई सारे hospitals में कई बार गया था और रात दिन मेहनत किये doctors ने भी और सभी करमचारियों ने पेरामेडिक स्टाफ ने बहुत ज्यादा प्रेशर था उन लोगों के ऊपर और उन सब लोगों को मैं बढ़ाई देना चाहता हूं जहां पर यह सब हो रहा है महां पर सीटी स्कैन मशीन ख़रा पड़ी हुई है चल रही है यह बता रहे हैं चल रही है दिन तक तो हम में चल रहे हैं आज सुबह से चल रहे हैं कर रहे हैं वैसे जो मुझे बताया गया अगर किसी को भी जरूरत है तो रहन बसेरे में कर सकता मुझे बताया गया कई कुछ लोग जो है वो अपने रिष्टेदारों के आसपास दोस्तों क्या चले गए अगर पुलिस होती तो हम भी सक्ट एक्षन लेते हैं मेरा अपना ये मानना है कि देश की सुरक्षा को लेके और जो इस तरह के दंगे होते हैं मैं ये सुबह से देख रहा हूँ इसके उपर राजनीती नहीं होने चाहिए आम आदमी पार्टी का है कोई या बीजेपी का है या कोई कॉंगरिस का है जिन जिन लोगों ने दंगों को उकसाने की कोशिश की जिन जिन लोगों ने दंगे करवाए उनको बक्षा नहीं जाना चाहिए चाहिए कोई भी हो चाहिए मेरे मंतरी मंदल में कोई है किसी को नहीं छोड़ना है उनके खिलाब सक्से सक्ट एक्षन दो उस पर बयान क्या पूछ रहे हो लोगों से आपका क्या कहना है जी आपका क्या कहना है जी कहने से दंगे वालों को सजा मिलेगी क्या इससे सजा मिलेगी ऐसे ऐसे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम चलेगा हमारा उठा कि जेल म बंद करो देश की सुरक्षा के साथ देश के साथ राजनीती करना बंद करो यह दुखदाई है तिमेट एसा एस्टिमेट है नहीं अब करेंगे सारी रेविनी डेपाटमेंट इस गूंट टूट मैंने कह दिया आपको मैंने कह दिया आपको सक्से सक्स सजा दो जो सजा बनती है उसे डबल सजा दे दो अगर कोई आमादी पार्टी वाला पकड़ा जाता है तो